अपराजिता के पुष्प किनको अर्पित करने चाहिए और क्यों अर्पित करने चाहिए, इसकी जानकारी मैं आपको इस एपिसोड में देने जा रहा हूँ। अपराजिता के पुष्प भगवान विष्णु को अति प्रिय होते हैं, इसलिए भगवान विष्णु को यदि हम अपराजिता के पुष्प उनकी पूजा में चढ़ाते हैं तो उनकी प्रसन्नता हमारे पर बरसती है और उनकी प्रसन्नता बरसने से न केवल पितृदोष दूर होते हैं, घर में लक्ष्मी का आगमन होता है और तमाम संकट हमारे दूर होते हैं। दूसरी तरफ देखा जाए तो अपराजिता के पुष्प शनिदेव को भी बहुत पसंद है और शनिदेव को यदि कोई व्यक्ति अपराजिता के पुष्प चढ़ाता है तो यदि उसकी कुंडली में शनि ग्रह बुरे प्रभाव दिखा रहा है, बुरे घर में बैठा हुआ है, तो वो जो बुराइयां है, जो संकट है, वो दूर होते हैं। यदि जातक यानी कि व्यक्ति शनि महाराज की ढैया से, साढ़े साती से गुजर रहा है या शनि महाराज की महादशा चल रही है, तो उस परिस्थिति में भी शनिदेव को अपराजिता के पुष्प चढ़ाने चाहिए। इससे शनिदेव उस जातक पर, उस व्यक्ति पर प्रसन्न रहते हैं और शनि के प्रकोप से वह व्यक्ति दूर रहता है, मुक्त हो जाता है। जय श्री कृष्ण।